हेलो साथियों, आज महोदरी चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं खाकसी का bhujia बनाने जा रही हूँ। इसे रोटी के साथ सर्व करूँगी। इसे काट कर और धोकर मैं दिखाती हूँ। देखिए, मैं खाकसी को धोकर ले आई हूँ इस तरह से बास करके 2-3 पानी में। अब इसे मैं काट कर दिखाती हूँ। देखिए, मैं एक खाकसी को काट कर दिखाती हूँ इस तरह से। देखिए, ये गोल गोल कटेगा चक्री की तरह। इसकी bhujia बहुत टेस्टी लगता है, सीजनली मिलता है गर्मी के दिनों में, बरसात के टाइम में। इस तरह से आप काट दें। एक एक पीस काटी हूँ मैं, देखिए दूसरा मैं काट रही हूँ। देखिए दोस्तों, देखिए खाकसी मैं काट कर रख ली हूँ पूरी तरह से, ये पूरा काट ली हूँ। अब इसे मैं गैस की ओर चलती हूँ। इसे कढ़ाई चढ़ाऊंगी, आपको दिखाती हूँ किस तरह भूनना है। देखिए, मैं गैस की ओर आई हूँ। अब गैस को जला रही हूँ। देखिए, इस तरह से जला रही हूँ। देखिए, इसे फुल आंच पर मैं गरम कर लेती हूँ इस तरह से। देखिए, फुल हीट पर मैं गरम कर रही हूँ। इसे हल्का ही गरम करना है, ज़्यादा नहीं। ये कढ़ाई नॉन स्टिक है, इसमें ज़्यादा गरम करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैं तेल डालती हूँ सरसों का। सरसों का तेल में ये सबसे टेस्टी बनता है। इसमें कुछ ज़रूरत नहीं है डालने का मसाला वसाला ये bhujia में। इस तरह के डब्बा में तेल डालती हूँ, रखती हूँ। देखिए, इतना मैं तेल डाली हूँ। इस तरह से फुल हीट पर इसे गरम कर लेती हूँ।
चम्मच से, खाने वाला चम्मच से 2 चम्मच या 3 चम्मच होगा, उससे ज़्यादा नहीं है। और ग्राम से होगा 25 ग्राम से कम ही। इसमें मैं जीरा का फोरन ऐड कर देती हूँ। आपको मन है तो मिर्च भी, नहीं तो जैसे कोई इच्छा है तो डालें, नहीं तो नहीं डाल सकते, तो जो करने का मन है। इसे मैं थोड़ा सा डाल दी हूँ स्वाद के लिए। इस तरह से देखिए ये ब्राउन हो जाएगा। उसमें मैं वही खक्सी काटी हूँ उसको मैं डाल दूँगी। ये फुल हीट है, अभी गैस फुल फ्लेम पर है। देखिए किस तरह से पक रहा है ये जीरा। मैं अपने घर के ही सामान से बनाती हूँ, ज़्यादा तामझाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका सब्जी भी बना सकते हैं, पर ये bhujia ही ज़्यादा अच्छा लगता है। देखिए मैं खक्सी काटी हूँ जो डाल रही हूँ, इस तरह से गर्म हो चुका था, इस तरह से पड़पड़ाने लगेगा। तो मैं चलाकर भी दिखाती हूँ, कितना सुंदर सुंदर लग रहा है। इस तरह से आप बनाएं। मैं 4-5 लोगों के लिए बना रही हूँ। मैं ऐसे ही जैसे मन तैसे नहीं, सिर्फ दिखाने के लिए बनाती हूँ, सिर्फ घर के ही लोगों के लिए बनाती हूँ। उसी से मैं आप सबको बताती हूँ इससे की है आप लोग पूरी तरह से सीख जाएंगे बनाने के लिए। अब है कि ऐसे वीडियो में डाला जाता है कि एक दो लोगों के लिए, एक दो लोगों के लिए से पता नहीं चलता है कितना में कितना, घर में तो ज़्यादा ही बनता है। एक दो लोगों के लिए तो आप अपना समझ ही जाएंगे, इतना में कम एक दो को पीस डालना है। ज़्यादा लोग के लिए बनाएंगे तो आसान होगा एक दो लोगों के लिए बनाना। देखिए इस तरह से मैं पूरे पूरे डाल देती हूँ। इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, खाने में कितना टेस्टी होता है। दाल भात पर, रोटी जोड़े, किसी चीज़ के साथ आप सर्व कर सकते हैं, किसी चीज़ के साथ खा सकते हैं। कुरकुरे ऐसे खाली इसका bhujia भी खा सकते हैं, इतना ही अच्छा लगता है। देखिए छुन छुन की आवाज़ है, ज़्यादा तेल भी नहीं लगता है। इस तरह से मैं जो भी बताऊंगी मैं सभी लोगों के लिए बताऊंगी, जो कि ज़्यादा लोगों के लिए बना सकें। एक आदमी के लिए तो अपने आप ही बन जाएगा, ज़्यादा लोग के लिए बनाएंगे तो। इसमें देखिए इस तरह से मैं चला रही हूँ। इसमें सिर्फ नमक और हल्दी, बस इतना ही चीज़ आएगा।
नमक मेरी हल्दी यहीं पर धैल है, वो भी दिखा देती हूँ आपको। इस तरह से देखिए, मेरी हल्दी इस तरह के डब्बा में मैं रखती हूँ। ये मैं नमक रखती हूँ इस तरह के डब्बा में। इस थोड़ा थोड़ा डालूंगी। इसको ढक कर आप सिझाएं, नहीं तो ये देरी से सिझेगा। इस तरह से मैं इसे ढक देती हूँ, कवर कर देती हूँ, थोड़ा सा मीडियम कर देती हूँ आँच को, फिर बन जाएगा। उसके बाद दिखाऊंगी। देखिए मेरा ये bhujia खकसी का इस तरह से इतना तक तैयार हो चुका है। देखिए इस तरह से इसमें मैं नमक डाल दी हूँ, आपको दिखाना भुला गई मैं, इसलिए आपको बता देती हूँ इसमें कितना नमक पड़ेगा। चम्मच से मैंने 2 चम्मच डाल दी हूँ, आपको दिखाना भुला गई मैं, इसलिए गलती हो गई मुझसे, इसके लिए क्षमा कर लीजिएगा। इसमें मैं हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, दिमाग से आउट हो गया था इसलिए। देखिए ये चम्मच, 1 चम्मच हल्दी मैं डाल रही हूँ इस तरह से। इस तरह से देखिए ये bhujia कोई कोई खर भी हो गया है, थोड़ा सा देर हो गया घाटने में, धीरे धीरे सिज जाएगा। आपको मैं अब पूरा हो जाएगा तब मैं दिखाऊँ किस तरह से। देखिए ये तेल छोड़ता, इस तरह से आप तेल उल डालिएगा, नहीं तो उतना अच्छा नहीं होगा। इसी तरह से आप ज़्यादा तेल थोड़ा सा इसमें लगता है, ज़्यादा एकदम नहीं, इसे मीडियम। इसे मैं फिर कवर कर देती हूँ। देखिए मेरा bhujia ये हो चुका है खकसी का। इस तरह से देखिए, ये देखिए तैयार हो चुका है। इस तरह से देखिए ब्राउन ब्राउन भी ये सब तरह से तैयार हो चुका है।
देखिए इस तरह से ये तैयार हो चुका है। इसे मैं दिखाती हूँ किस का सीज चुका है ये। अब इसे मैं रोटी के साथ आपको सर्व करके दिखाती हूँ, रोटी और दाल भात। देखिए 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 सीज चुका है, कितना अच्छा चिपा जाता है एकदम। देखिए देखिए दूसरा पीस भी मैं दिखाती हूँ। देखिए देखिए इस तरह से सीज गया, टूट गया है, ये हो गया है। देखिए इस तरह से ये तैयार हो चुका है। इसे मैं रोटी के साथ आपको सर्व करके दिखाती हूँ। रोटी, दाल भात, सब्जी आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये दाल भात के साथ बहुत अच्छा लगता है खाने में, रोटी के साथ भी। और मैं गैस को बंद करती हूँ, इसे गर्मा गर्म परोसती हूँ।
देखिए मैं ये खाकसी का जो bhujia बनाई हूँ उसको मैं दाल भात चोखा, आलू का जो होता है बिहारी स्टाइल में, वो चोखा मैं सादा सादा बनाई हूँ और मैंगो और रोटी के साथ मैं सर्व कर रही हूँ। आपको महोदरी चैनल में आपको सब्सक्राइब करना ना भूलें।